नागिन तीन में क्या बेला बदल जाएगी और क्या आने वाले एपिसोड में नई बेला देखने को मिलेगी और क्या बेला सच में बदल जाएगी तो उसकी पड़ी वजह क्या होगी और आने वाले एपिसोड में कैसे बेला लेगी अपनी मा की मौत का बदला और क्या होगा आने वाले एपिसोड में वो सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैने को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बाजो के बैल आइकन को भी दबा दे आपने जैसे की पिछले खतरनाक एपिसोड मे या नहीं वो तो सब आप आने वाले एपिसोड में ही देखेंगे और सबसे बड़ा और खतरनाक जटका तो तब लगता है जब सुमित्रा बेला को पहाड के नीचे फैक देती है और आने वाले एपिसोड में सबसे दुख की बात ये होगी कि बीचारी बेला एकदम से पहा के मौत का बदला लेने के लिए और अपने प्यार का बदला लेने के लिए फगवान बोलेनात मतलब देवों के देव महादेव के पास से एक बार फिर सुमित्रा से बदला लेने के लिए नया चेहरा मांगेंगी और दुसरी तरफ सुमित्रा के दिमाग में यही बात सेट ह कि बेला फिकरांत फिशाखा और माहिर मर चुके हैं लेकिन आने वाले एपिज़ोड में बेला अपने नई चेहरे के साथ सैगल हाउस में आएगी और बेला अपनी मां के मौत का बदला लेने के लिए एक बर फिर खतरनाक तरीके से इंतकाम लेगी और जब बेला आने वाले एपिसोर्ड में सैगलाऊस में अपने नई चेहरे के साथ आएगी तो बेला का दूसरा नाम क्या होगा वो तो सब आप आने वाले एपिसोर्ड में ही देखेंगे और दूसरी तरफ रिपोर्ट्स के अनुसार माहिर नागराज के अवतार में आने वाले एपिसोड में दिखेगा और सबसे बड़ा सवाल तो आप लोगों से ये है कि क्या अपनी बेला मतलब सुर्भी जोती का चेहरा बदल जाएगा तो क्या आप आने वाले एपिसोड में नई बेला का चेहरा देखना पसंद करोगे या नहीं ये हमें कॉमेट में सरूर बताए और आप आने वाले एपिसोड के लिए कितने एक्साइटेड हो वो सब हमें अपनी राइक कॉमेट में सरूर बताए और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो चलेगा लेकिन लाइक करोगे तो ज्यादा अच्छा है लेकिन प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और अभी तक आपने हमारे चैने को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक क्यार